नमस्कार साथियों, जय हिंद, वंदे मातरम। एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel Exam Tricky में, जहां पर बात करेंगे बिहार विशेष अध्यापक पात्रता परीक्षा, यानी कि जो विशेष विद्यालय में आपका एग्ज़ाम जो आपका होने वाला है अभी, जिसमें आपका बी एस टी टी के नाम से जानते हैं हम लोग, बी एस एस टेट के नाम से, तो भैया उसके लिए Special Education के महत्वपूर्ण प्रश्नों पर यहाँ पर चर्चा होती है। और, और भी बहुत सारी वीडियोस आपको चैनल पर मिल जाएंगी। अगर आपने उन वीडियोस को अभी तक नहीं देखा है तो आप उनको भी देख लीजिएगा। पहला प्रश्न हमारा हियरिंग इम्पेयरमेंट बच्चों से, यानी कि श्रवण हानि वाले बच्चों से, किस डेसिबल रेंज पर मध्यम, सॉरी, मध्य है ये, मध्य श्रवण हानि की पहचान की जाती है। बात कर रहा है यहाँ पर मॉडरेट लेवल की। किसकी बात कर रहा है? मॉडरेट लेवल की बात कर रहा है, मॉडरेट लेवल की बात कर रहा है, मॉडरेट हियरिंग लॉस की बात कर रहा है। तो हम कहेंगे भैया मध्य श्रवण हानि होगा आपका 41 से 55 डेसिबल के बीच में, और डेसिबल हमेशा ऐसे लिखते हैं, ये भी आपको याद होना चाहिए। अगर हम बात कर लें, आ, 56 से 70 की, तो कहेंगे 56 से 70 में हमारा मध्यम आ जाएगा, मध्यम हियरिंग लॉस आ जाएगा, और मध्यम को हम लोग बोलते हैं मॉडरेटली, ठीक है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। और मध्य श्रवण हानि यानी कि मॉडरेट की बात करेगा तो 41 से 55, और मध्यम यानी कि मॉडरेटली की बात करेगा तो आप लगाओगे पचपन से, छप्पन से 70। तो यहाँ पर आपका सी ऑप्शन जो है वो लॉक हो जाएगा। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर और कह रहा है बधिर बच्चों को पढ़ाने के लिए सबसे अच्छा उपयोगी रणनीति। बधिर बच्चे यानी कि हमारे हियरिंग इम्पेयरमेंट बच्चे, तो उनको पढ़ाने के लिए सबसे बेहतरीन या उपयोगी रणनीति की बात की जा रही। क्या उनको हाव भाव भाषा के द्वारा, सांकेतिक भाषा, स्पीच थेरेपी या स्पर्श संवेदी, अ, संबंधी संवेदना। देखिए जब हम लोग स्पर्श की बात करते हैं, कहते हैं भैया स्पर्श करके, तो हम कहते हैं भैया ब्रेल लिपि, है ना। और अगर हम ब्रेल लिपि की बात करते हैं तो कहते हैं विजुअल इम्पेयरमेंट बच्चे, और ब्रेल लिपि की बात करते हैं तो कहते हैं लुइस ब्रेल। और साथ ही साथ हम यहाँ पर ये भी कह देते हैं कि जो ब्रेल दिवस है तो आपको होगा सर 4 जनवरी। तो इतना आप लोगों को यहाँ से ब्रेल लिपि में कितने बिंदु, तो 6 बिंदुओं पर आधारित आपकी ब्रेल लिपि। अगर हम बात करते हैं बधिर बच्चों यानी कि हियरिंग इम्पेयरमेंट बच्चों को पढ़ाने के लिए, तो आपको होगा सांकेतिक भाषा, साइन लैंग्वेज का प्रयोग किया जाता है। बी ऑप्शन यहाँ पर आपका सही हो जाएगा। टेलीग्राम ग्रुप का नाम है exam tricky for special education, आप लोग इसको ज्वाइन कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है।
विकलांग बच्चों के माता-पिता अपने बच्चों के संज्ञानात्मक विकास को बढ़ावा दे सकते हैं। क्या बच्चों को पीट कर उनका संज्ञानात्मक विकास बढ़ाया जाएगा? नहीं भैया, पीटा नहीं जाएगा। बच्चों के साथ दुर्व्यवहार करके नहीं, बच्चों की आलोचना करके नहीं, वस्तुओं, खिलौने और खेल की सामग्री प्रदान करके, उन्हें प्रोत्साहित करके और प्रेरित करके। सी ऑप्शन जो है वो आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है और बात हो रही है दोस्तों श्रवण बाधित व्यक्तियों का राष्ट्रीय संस्थान। श्रवण बाधित व्यक्तियों का राष्ट्रीय संस्थान जिसको भैया हम लोग जानते हैं अली यावर जंग के नाम से। Ali Yavar Jung national national institute institute of speech speech and hearing hearing disabilities. ये आपका श्रवण बाधित बच्चों का राष्ट्रीय संस्थान। ये कहाँ पर है? आप कहोगे सर ये है आपका कहाँ पर? महाराष्ट्र में। महाराष्ट्र यानी कि आपका मुंबई। ए ऑप्शन आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। अगर पूछे भैया कि विजुअल इंपेयरमेंट यानी कि वीआई, दृष्टिबाधित बच्चों का राष्ट्रीय संस्थान, जिसको हम लोग जानते हैं national institute for the empowerment of person with visual disability, तो ये आपका कहाँ है? देहरादून में। अगर आपसे पूछे दिल्ली में तो आप कहोगे इंडियन साइन लैंग्वेज का जो राष्ट्रीय संस्थान है वो कहाँ पर है आपका? साइन लैंग्वेज का राष्ट्रीय संस्थान, तो आप कहोगे नई दिल्ली या दिल्ली। तो यहाँ पर आपका जो ए ऑप्शन है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। और नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर पांचवा, श्रवण बाधित बच्चों का पहला विद्यालय कब बना था? वो भी कहाँ पर भैया? भारत में। भारत में श्रवण बाधित बच्चों का पहला विद्यालय कब बना? भारत में श्रवण बाधित बच्चों का पहला विद्यालय कब बना? तो हम कहेंगे भैया कब बना? तो कहेंगे भैया उन्नीस सौ, सॉरी माफ़ कीजिएगा, अट्ठारह सौ चौरासी में। भारत में श्रवण बाधित बच्चों का पहला विद्यालय अट्ठारह सौ चौरासी में बना और वो भी आपका कहाँ है? वो भी आपका मुंबई में था और इसके पहले प्रिंसिपल गोल्ड स्मिथ जी, उनको जाना जाता है। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर छः, बात हो रही है सतत एवं व्यापक मूल्यांकन की, यानी कि कॉन्टिन्यूअस एंड कॉम्प्रिहेंसिव इवैल्यूएशन की। तो सतत और व्यापक मूल्यांकन मुख्य रूप से पर केंद्रित होता है। सतत और व्यापक मूल्यांकन, मूल्यांकन के द्वारा क्या किया जाता है भैया? हमेशा बच्चे का कैसा मूल्यांकन होना चाहिए? सतत एवं व्यापक मूल्यांकन होना चाहिए। जहां पर हम बच्चों की जो स्थिति है, उसका व्यवहार है, उसका हम लोग दिन प्रतिदिन अवलोकन करते रहें, बच्चा सीखता रहे और भैया बच्चा आगे बढ़ता रहे। तो दिल और हाथ की शिक्षा बिल्कुल गलत। कमजोर आयोग छात्रों के लिए उच्च श्रेणी में पद, पदोन्नति नहीं करनी है हमको भैया बच्चे की। पदोन्नति जब करनी है जब बच्चा बेहतर सीख रहा हो। उच्च श्रेणी में ऐसे थोड़ी हम पदोन्नति कर देंगे। बच्चे को बेहतर बनाने के लिए निरंतर परीक्षण, परीक्षण भी नहीं लेना, बच्चे का एग्जाम भी नहीं लेना। एग्जाम देकर के हमें बच्चे के लिए बच्चे के व्यवहार का निरंतर अवलोकन, जब बच्चे का हम अवलोकन करेंगे यही आपका सही हो जाएगा, बी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, C C E continuous and comprehensive evaluation. Next हम बात करते हैं समय समावेशी शिक्षा मानती है, इंक्लूसिव एजुकेशन की बात कर रहा है, हमें को के अनुरूप बदलना है। देखिए समावेशी शिक्षा क्या कहती है, हमें एक ऐसी व्यवस्था बनानी है, हमें एक ऐसी व्यवस्था बनानी है जहां पर बच्चा हो सर्वोपरि, यानी कि बच्चे को कोई भी चीज़ हो हम बच्चे के अनुरूप बनाएं, यानी कि ऐसी व्यवस्था जो बच्चे के अनुरूप हो। ए ऑप्शन यहाँ पर आपका लॉक हो जाएगा। नेक्स्ट हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर आठ की, और ये प्रश्न आपका बहुत ही ऐसे कह सकते हैं हम लोग, रसगुल्ला खाते हो कि नहीं भैया सब लोग? अगर खाते हो तो भैया हाँ करो और इसका आंसर तुरंत बताओ। एडीएचडी का पूर्ण रूप, एडीएचडी का पूर्ण रूप भैया जि-, जिसने जिसने भी डीएड किया है, अगर विद्यालय जाकर के किया है तो एडीएचडी के बारे में जरूर जानता है, चाहे वो डीएड Special Education से ही क्यों ना हो या भैया आप अपने बीएड Special Education से ही क्यों ना हो। तो कहेंगे attention deficit hyperactivity disorder, A option यहाँ पर आपका लॉक हो जाएगा। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं, अगर आप चैनल पर हमारे पहली बार हैं, चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद में बेल आइकन में ऑल का ऑप्शन प्रेस कर लीजिएगा और सभी मित्रों तक एक बार वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। वीडियो अच्छी लग रही हो तो लाइक कर दीजिएगा। और नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, ऐसी शिक्षा व्यवस्था जिसके अंतर्गत दिव्यांग व्यक्तियों को शैक्षिक संस्थान के अनुसार तैयार होकर आना पड़ता है। ऐसी शिक्षा की व्यवस्था की बात कर रहा है जहां पर दिव्यांग बच्चों को शैक्षिक संस्थान यानी कि विद्यालय के अनुसार तैयार होकर के आना पड़ता है। जैसा विद्यालय में होगा वैसा बच्चा सीखेगा, ऐसे विद्यालय की बात की जा रही है। क्या विशिष्ट विद्यालय? तो कहेंगे सर Special Education में तो ऐसा नहीं होता है, विशेष विद्यालय में तो ऐसा नहीं होता है। अगर विशेष बच्चा आ रहा है तो उसके अकॉर्डिंग हम चीज़ों को सिखाते हैं, उसके अकॉर्डिंग कराते हैं। समावेशी शिक्षा जहाँ पर सभी बच्चों के लिए बेहतर, अगर दिव्यांग बच्चा भी है, अगर उसको कोई भी कमी है तो उसके अनुसार हम सिखाएंगे। लेकिन एकीकृत शिक्षा यानी कि आपका इंटीग्रेटेड इंटीग्रेटेड में क्या होता है, इंटीग्रेटेड एजुकेशन में क्या होता है, इसमें बच्चे को स्वयं से शैक्षिक संस्थान में तैयार होकर के आना पड़ता है कि भैया जैसा विद्यालय में कराया जाएगा वैसे ही हमें करना है। अधिगम अक्षमता शब्द का प्रयोग किसने किया? लर्निंग डिसेबिलिटी की बात कर रहा है, अधिगम अक्षमता की बात कर रहा है। अधिगम अक्षमता शब्द का प्रयोग किसने किया? Bleuler, Samuel Kirk, Michael Dell या एनी शार्प। तो कहेंगे अधिगम अक्षमता, तो इस शब्द का प्रयोग भैया किसने किया? सैमुअल किर्क ने किया। आपका बी ऑप्शन सही हो जाएगा। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिएगा और सभी मित्रों तक वीडियो को शेयर करना, जितने भी आपके ग्रुप हैं वीडियो को शेयर जरूर कर दीजिएगा। धन्यवाद।